जय हिंद दोस्तों, मैं सचिन यादव आप सबका स्वागत करता हूं SD Campus पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने आप में मेरे भाई एक कॉन्फिडेंस लेवल को अपर लेवल का लिए हुए और उत्साहित भी होंगे अपने एग्जाम को लेकर। कुछ विद्यार्थी अपने आप में नर्वसनेस महसूस भी कर रहे होंगे, लेकिन आप लोग नर्वसनेस मत होइएगा। अब आपको ये बात बहुत बेहतर तरीके से पता है कि भाई आपका यूपी पुलिस रेडियो ऑपरेटर का जो पेपर है वो मंडे से यानी कि 29 जनवरी से आपका शुरू हो रहा है, ठीक है। तो मैं आज आप सभी के लिए स्पेशल सेशन लेके हाजिर हुआ हूं। जो अपना अभी तक का अनुभव है, जिस तरीके से मैंने एग्जाम क्वालिफाई किए हैं साथियों, वो अनुभव मैं आप सभी के साथ आज साझा करने वाला हूं। आज इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताऊंगा कि आखिर हमें अपने पेपर की तैयारी तो हमने कर ली, किस तरीके से अटेम्प्ट करना होगा हमें अपने पेपर को, राइट। आज हम इस बात पर वन बाय वन करके स्टेप बाय स्टेप चर्चा करने वाले हैं। आज का जो अपना ये जो मैंने ये सेशन लिया है, ये सेशन किस पर होगा? एग्जाम में पेपर को Solve कैसे करें, एग्जाम देने से पहले जरूर देखें। ये बात बिल्कुल सच है मेरे भाई कि एग्जाम देने से पहले हमें उन किन किन चीजों पर सावधानियां बरतनी हैं, ये जानना अति आवश्यक है, राइट। समझ गए मेरे भाई? चलिए तो हम बिना टाइम वेस्ट किए अपने सेशन की शुरुआत करते हैं। आप सभी विद्यार्थियों को ये बात अच्छे से पता है कि भाई आपके ये चार सेक्शन पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, चाहे आपका पेपर हो वर्कशॉप का, चाहे असिस्टेंट ऑपरेटर हो या हेड ऑपरेटर हो, राइट। सभी में ये चार सेक्शन पूछे जाएंगे, उनकी डिफिकल्टी का लेवल अलग-अलग रहेगा, ये तो निश्चित है भाई। अब आपके अगर मैं चार सेक्शन की बात करूं तो इसमें पहला सेक्शन आपका हिंदी है और हिंदी के कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपको सर? 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, राइट। 100 नंबर की हिंदी होगी आपकी। उसी प्रकार से जीके जीएस के 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 40 क्वेश्चन ये 100 नंबर के होंगे, प्रत्येक क्वेश्चन 2.5 नंबर का है इसका मतलब, ठीक है भाई। चलिए उसके बाद हम मैथमेटिक्स की बात करते हैं तो मैथमेटिक्स वाले पोर्शन में रीजनिंग वाला सेक्शन भी आता है। रीजनिंग वाला जो सेक्शन आता है वो कम से कम आपके 15 से 20 क्वेश्चन उसमें रीजनिंग के होंगे और 20 से 25 क्वेश्चन आपके मैथ के रहने की पॉसिबिलिटी है, ठीक है भाई। चलिए उसके बाद मेंटल एप्टीट्यूड, बुद्धि लब्धि परीक्षा, राइट, और जो आपका तार्किक शक्ति वाला जो पोर्शन है यानी कि रीजनिंग वाला, तो रीजनिंग वाला सेक्शन स्पेशली 40 क्वेश्चन आएंगे यहां से और 100 नंबर के होंगे। इस प्रकार से टोटल आपके 400 नंबर का पेपर होने वाला है और प्रत्येक नंबर के लिए आप प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको 2.5 नंबर मिलने वाला है। टोटल 160 क्वेश्चन है, 160 क्वेश्चन है, 2.5 घंटे का समय, तो समय तो साथियों पर्याप्त है, इसमें तो कोई दोहराई नहीं है, ठीक है भाई। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं प्रत्येक सही उत्तर के लिए तो सर 2.5 अंक मिलेगा, लेकिन निगेटिव मार्किंग कोई नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है। ये मैंने पहले भी आप सभी को बताया कि निगेटिव मार्किंग नहीं है, ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। चलिए तो अब आपको मुद्दे की बात यह है कि एग्जाम किस तरीके से आपको अटेम्प्ट करना है। सबसे पहले मैं आपको आपके घर से लेकर आपके एग्जाम सेंटर तक की पूरी कहानी आपको समझाने वाला हूं।
देखिए, कोशिश आप ये करिएगा कि अपने घर से समय से निकलें। जैसे आपका मान के चलो जिन विद्यार्थियों का पेपर 29 तारीख को है तो वो विद्यार्थी कोशिश ये करें कि अगर उनके आसपास ही है सेंटर तो कोई दिक्कत नहीं है, तो वो पहले ही पहुंच जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जिन विद्यार्थियों का घर से थोड़ी दूरी पर सेंटर है, 200 किलोमीटर 250 किलोमीटर की दूरी पर है, तो वो क्या करेंगे, कोशिश ये करेंगे कि वो शाम को ही, कल संडे को, संडे शाम को ही वो पहुंच जाएं, संडे शाम को पहुंच जाएं और वहां कहीं ऐसे रुकने की व्यवस्था देख लें या होटल वोटल देख लें। आजकल तो सस्ते सस्ते में होटल भी मिल जाते हैं, आराम से आप स्टे करेंगे, जिससे जब आप अच्छे से स्टे कर लेंगे तो आपकी बॉडी एकदम रिलीफ महसूस कर रही होगी और आपका जो माइंड है वो बहुत अच्छा वर्क करेगा, क्योंकि मेन खेल है वो प्रेजेंट ऑफ माइंड का ही खेल है। ठीक है भाई, चलिए, और मैं आप सभी से कहना चाहूंगा कि एग्जाम सेंटर समय से पहले पहुंचे, कम से कम कम से कम एक घंटा पहले पहुंच जाएं, कम से कम कोशिश करिए एक घंटा चालीस मिनट पहले तो पहुंच ही पहुंच जाइएगा। आप देख रहे होंगे कि जब आप दौड़ के आते हैं, एकदम भाग भाग में आते हैं, और कभी-कभी ये भी हुआ है भाइयों कि भाई आप एग्जाम सेंटर पर तो पहुंच गए, लेकिन आप जैसे ही एग्जाम सेंटर पर पहुंचने ही वाले थे तब तक गेट क्लोज हो गया। अब सारी की हुई मेहनत पानी हो गई कि नहीं हो गई? जी हाँ, बिल्कुल हो गई, और कुछ नहीं होगा फिर यार, गेट नहीं खुलेगा, ये सच्चाई है, आपने देखा भी होगा एग्जाम सेंटरों के हाल। ठीक है, चलिए, तो आप कोशिश ये करिएगा कि समय से पहले आप अपने एग्जाम सेंटर पर पहुंच जाएं। ठीक है, चलिए, और ये भी कोशिश करिएगा कि आप एंट्री जब करें, जिस समय आप एंट्री कर रहे हो, और अपने डॉक्यूमेंट वगैरह अच्छे से रखे ले जाइएगा। कम से कम एक फोटो आपके पास होना चाहिए, एक नहीं दो फोटो हम कह रहे डाल लो, दो फोटो आप लेके जाओ, दो फोटो आप लेके जाओ, अपने आईडी कार्ड लेके जाओ, आईडी कार्ड जिसमें आप आधार कार्ड ले जाओ, आधार कार्ड ले जाओ, और क्या ले जाओगे, और आप ले जाओ जैसे लाइसेंस है जिनके पास डीएल है, ड्राइविंग लाइसेंस है वो ले जाइए, या कोई भी और आईडी प्रूफ है वो ले जाओ। ठीक है, जिससे कि आपकी वहां आईडी चेक की जाएगी तो अच्छे से आप लोग आईडी अपनी दिखा पाओ, प्रूफ करा पाओ। ठीक है, और आपके पास अपना पहले से अच्छे से आप रख लीजिए एडमिट कार्ड वगैरह सारी चीजें पहले से पैक कर लीजिए अच्छे से। ठीक है, ताकि हबड़ दबड़ में आप कुछ भूल ना जाएं, राइट। तो एग्जाम सेंटर पर आपको पहले पहुंचना है। एग्जाम सेंटर पर जैसे ही आप पहुंचेंगे, कोशिश ये करनी है कि किसी भी विद्यार्थी से फालतू कोई बातचीत आपको नहीं करनी है, एकदम फ्रेश माइंड में, और अपने आप को ये समझ के चलना है कि आपकी तैयारी बेहतर है। यार आपने तैयारी की है, आपने कोई हंसी खेल नहीं किया है, आपने तैयारी की है। तो युद्ध भूमि से जाने से पहले आप अपने आप में इतने कॉन्फिडेंस रहिए कि हाँ हमने तैयारी की है तो हम जरूर ही अच्छे तरीके से अपने पेपर को अटेम्प्ट करेंगे। ठीक है भाई, चलिए, तो आप जैसे ही एग्जाम सेंटर पर पहुंचेंगे ज्यादा बातचीत नहीं करेंगे, शांति स्वभाव से एकदम आराम से अपनी सारी जो भी फॉर्मेलिटी होती है उनको पूरा करते हुए अपने एग्जाम सेंटर में एंट्री कर जाओगे, यानी कि आप अपने एग्जाम हॉल में पहुंच जाओगे। जब आप अपने एग्जाम हॉल में पहुंच जाओगे तो आपका ऑनलाइन मोड में पेपर होगा।
ऑनलाइन मोड में PAPER होगा तो आप अच्छे से माउस हाउस चेक कर लीजिएगा, देख लीजिएगा कि माउस वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। कुछ कुछ सिस्टम ऐसे होते हैं जिनमें काम ही नहीं करता, तो तुरंत उस समय आप एक्सचेंज करा लीजिएगा, ठीक है। चलिए, और अच्छे से अंदर जैसे ही सेंटर के अंदर आप पहुंच जाओगे, अच्छे से आप मुंह धुल लीजिए, अच्छे से पानी पी लीजिए और बढ़िया से फ्रेश होके एकदम बैठिएगा, ठीक है। आपके माइंड में बस ये चलना चाहिए कि हमारी तैयारी बेस्ट है, बेहतर है, ठीक है। चलिए अब मेरे भाई, अब बात आती है PAPER जैसे ही आपका शुरू होगा, जैसे ही आपका PAPER शुरू होगा, PAPER शुरू होने से पहले आपको एक पेपर शीट दी जाएगी, पेपर शीट दी जाएगी, पेन दिया जाएगा, तो आप पेन थोड़ा सा चला लेना उस पर, थोड़ा सा इसलिए चला लेना ताकि जो पेन कुछ होते हैं, कुछ नए भी पेन होते हैं, ठीक है, तो उनको अच्छे से चला लेना इस तरीके से जिसकी उसकी निब थोड़ी वर्किंग में आ जाए, राइट, समझ गए मेरी बात को। चलिए अब आप क्या होगा, जैसे ही आपका PAPER ओपन होगा तो भाई आपका चार सेक्शन में PAPER होना है। मेरे भाई चार सेक्शन में PAPER होना है आपका, हिंदी, हिंदी, मैथ्स, रीजनिंग, ठीक है, और आपका जीके जीएस, ठीक है, ये चार सेक्शन है आपके। मान के चलो आपके सामने ये हिंदी वाला सेक्शन ओपन हो गया। जब ये आपका हिंदी वाला सेक्शन ओपन हुआ तो आप हिंदी वाले सेक्शन में देखेंगे 40 क्वेश्चन होंगे। सबसे पहले आप इन 40 क्वेश्चनों को देखने का प्रयास ये करिए कि कौन सा क्वेश्चन आपको पता है, ठीक है। मान के चलो आप पहले क्वेश्चन से शुरुआत करें, पहला क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है, छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम डिमोटिवेट मत होना, नहीं आ रहा कोई दिक्कत नहीं है यार, अभी तो 38 बाकी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ोगे, आपको तीसरा फिर नहीं आया सर, अब हम क्या करें। अब कुछ विद्यार्थी इतने में हतोत्साहित हो जाएंगे, यानी कि डिमोटिवेट हो जाएंगे, लेकिन यार आप वो शेर हैं जो आपको डिमोटिवेट होना ही नहीं है। जब मैं कह रहा हूं कि आपको डिमोटिवेट नहीं होना इतने में भी, ठीक है, आप उत्साहित रहिए। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पक्का आपसे एक क्वेश्चन बना, फिर आगे बढ़े तो एक क्वेश्चन नहीं बना, कोई दिक्कत नहीं है यार, पता नहीं आ रहा अभी, एकदम दिमाग में नहीं आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। छठे क्वेश्चन पे गए आपका बन गया, फिर अगले पे गए आपका फिर बन गया। तो इस तरीके से पूरे क्वेश्चन आप यहाँ 40 क्वेश्चन होंगे तो 40 क्वेश्चन में पहले राउंड में ही कम से कम मेरा मानना है कि आप 20 से 25 क्वेश्चन बना लोगे, पक्का पक्का बना लोगे, ठीक है। अगर उससे ज्यादा भी आप बना पा रहे हैं तो और बेहतर बात है, यानी कि पहले अटेम्प्ट में जितने भी आप क्वेश्चन अच्छे से आपको पता है कि इसका आंसर पक्का ये है, एकदम निश्चित है, कंफर्म है, वो आप तुरंत टिक करिएगा, उसको अच्छे से टिक करिएगा, ठीक है भाई। यानी कि जैसे ही आप पहला इसका पूरा सेक्शन कर लोगे, 40 क्वेश्चन देख लिया आपने, अभी आप अब वापस जाओगे उन क्वेश्चनों की तरफ जो क्वेश्चन आपको थोड़ा सा डाउटफुल लग रहे थे, उनको देखो। जैसे ही दोबारा आप उस क्वेश्चन पे जाओगे तो पक्का वो क्वेश्चन ऐसा होगा जो आप बना लोगे, ठीक है। थोड़े क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जो आपको बिल्कुल नहीं आ रहे, उनको अभी छोड़ो, होल्ड पे रहने दो। अब आप क्या करेंगे, दूसरे सेक्शन में आएंगे, दूसरे कुछ सेक्शन में भी इसी तरीके से मेरे भाई करना है। पहला क्वेश्चन मान के चलो परसेंटेज का आ गया, आपने बना लिया। दूसरा क्वेश्चन मान के चलो प्रॉफिट लॉस का आ गया, आपसे नहीं बना, कोई दिक्कत नहीं है। आप सबसे पहले हल्की कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन करेंगे मैथमेटिक्स में, जो बिल्कुल कम कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन होते हैं उनको सबसे पहले आप करिएगा, ठीक है।
कम कोई कैलकुलेशन वाले जब आप क्वेश्चन इस सेक्शन में कर लोगे तो आपका एनर्जी लेवल ऑटोमेटिकली बिल्ड हो जाएगा, यानी कि थोड़ा सा आप कॉन्फिडेंस में आ जाओगे कि हमने इतने क्वेश्चन कर लिए, अब इतने बचे, और अच्छे से उन पर एक बार दोबारा से हम जैसे ही राउंड मारेंगे तो जो हमारे क्वेश्चन पहले राउंड में छूट गए थे वो दूसरे राउंड में हम अच्छे से कर लेंगे। हमें पता है अगर आपने पढ़ाई की अच्छे से तो पक्का पक्का कर लोगे, ठीक है। इसी प्रकार से आपको रीजनिंग में करना है और इसी प्रकार से आपको जीके जीएस में करना है, ठीक है। चलिए अब मेरे भाई आपके पास कुछ क्वेश्चन ऐसे बचेंगे जो आपको वाकई में अब आ ही नहीं रहे किसी शर्त पे, ऑप्शन एलिमिनेट करके भी देख लिए सर अब आ ही नहीं रहे, जब नहीं आ रहे तो उन क्वेश्चनों को आप अच्छे से तुक्का मार के चले आओ, ठीक है भाई। पहले नहीं मारना, एकदम जब अंतिम स्टेज पर बिल्कुल अब आ ही नहीं रहा किसी भी हालत में, तब आपको पकड़ना है। और ऐसा मत करना कि पहले क्वेश्चन का आंसर मैंने ए लगा दिया, दूसरे का बी लगा दिया, तीसरे का सी और चौथे का डी, ऐसा तुक्का मारते समय ऐसा नहीं करना, ठीक है भाई। मैं आपको इसलिए सजेस्ट कर रहा हूं कि आपको सारे क्वेश्चन करके आने, क्योंकि निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है भाई। फिर आप एक ऑप्शन पकड़ना, जैसे सी पकड़ लिया तो लगातार चार क्वेश्चन का सी आंसर मार देना, ठीक है भाई, इस तरीके से। तो हो सकता है कि उसमें, हो सकता नहीं बल्कि उसमें आपके अगर आप इस तरीके से दस क्वेश्चन करोगे तो चार पांच क्वेश्चन आपके सही हो ही जाएंगे, पक्का हो जाएंगे, ठीक है। तो इस रणनीति के साथ आपको अपने PAPER का अटेम्प्ट लेना है साथियों। होप सो ये बात आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आने लग रही होगी। तो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक एंड शेयर करेंगे सभी विद्यार्थियों के पास, ताकि हर एक विद्यार्थी को ये रणनीति पता होनी चाहिए। आपने तैयारी की है लेकिन उस तैयारी को किस तरीके से रिप्रेजेंट करना, ये बहुत बड़ी बात होती है साथियों। तो मैंने अपने अनुभव को आपके साथ साझा किया होगा, किया है मेरे भाई। होप सो ये बात आपको समझ में आ गई होगी अच्छे से, ठीक है भाई। तो आप अच्छे से अपने PAPER को दीजिए जिससे कि आप अपनी सफलता को सुनिश्चित कर पाओ। तो आप मेरी तरफ से, मेरी पूरी SD Campus टीम की तरफ से आप सभी को बेस्ट विशेस। आप अच्छे से Exam दीजिए, निश्चित आप अपनी सफलता को सुनिश्चित कर पाओगे। और उनतीस तारीख को पहली सिटिंग का भी हम एनालिसिस करेंगे और लगातार हम क्या करने वाले हैं, एनालिसिस करने वाले हैं। तो जिन विद्यार्थियों के बाद में PAPER है वो विद्यार्थी जरूर देखेंगे एनालिसिस को, क्योंकि उनको क्वेश्चनों का लेवल पता चलेगा, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। जरूर देखे जाइए, एनालिसिस से बहुत बड़ा हेल्प होती है, बहुत ज्यादा हेल्प होती है, सभी विद्यार्थी देखे जाएंगे एनालिसिस को, ठीक है। कल है संडे और संडे को मैं आप सभी के लिए अंतिम रिवीजन क्लास लेके आ रहा हूं सुबह दस बजे, तो आप जरूर जुड़िए और अपनी सफलता को सुनिश्चित करिए। जय हिंद, जय भारत।